नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel जरा हट के। दोस्तों, जयललिता आयरन लेडी अदाकारा से अम्मा तक का सफ़र आज मैं आपको बताऊंगा एक बहुत बड़ी हस्ती के बारे में। जयललिता, इनका सफ़र आयरन लेडी से अदाकारा से अम्मा तक का सफ़र कैसा रहा। बेंगलोर तमिलनाडु में अम्मा के नाम से प्रचलित जयललिता देश के उन लोगों में शामिल है जिन्होंने अपने संघर्ष के बल पर हर चीज़ हासिल की, चाहे वो उनकी तमिल हो, फिल्मी सफ़र हो या फिर तमिलनाडु की सत्ता। जयललिता ने जहां भी हाथ लगाया वहां उन्हें सफलता और तरक्की हासिल हुई, लेकिन इस तरक्की के पीछे उनकी बहुत सारी मेहनत और कई अनसुनी कहानियां बताई जाती हैं। जयललिता का जीवन कहानियों का पिटारा। जयललिता का जन्म 24 फरवरी 1948 में एक अय्यर परिवार में कर्नाटक के मैसूर शहर में हुआ था। घर का माहौल पढ़ाई लिखाई वाला था। जयललिता के दादा मैसूर राज्य में सर्जन थे। जयललिता का पूरा नाम जयललिता जयराम है, लेकिन जब वो मात्र दो साल की थी तभी उनके पापा चल बसे, जिसके बाद उनके जीवन में गरीबी और दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। गरीबी में बीता बचपन, इसलिए फिल्मों में काम करना पड़ा। माली हालत पतली होने पर उनकी मां बेंगलोर अपने माँ-बाप के पास चली आईं और पेट पालने के लिए उन्होंने तमिल सिनेमा में संध्या नाम से काम करने का फैसला किया। यह वो वक्त था जब फिल्मों में काम करने वाली महिलाओं को लोग इज्जत से नहीं देखते थे। फिल्मों में काम करने वालों को इज्जत नहीं मिलती थी, लेकिन अपनी मजबूरी की वजह से जयललिता की मां ने फिल्मों में काम तो किया, लेकिन बेटी जयललिता को फिल्मी माहौल से दूर रखने के लिए चेन्नई भेज दिया। बला की खूबसूरत जयललिता को पढ़ाई के साथ संगीत में रुचि थी। वो बहुत अच्छा नृत्य कर सकती थीं। वह काफ़ी मेधावी थीं। उन्होंने अपनी सारी पढ़ाई सरकारी वजीफे पर की।
बला की खूबसूरत जयललिता को पढ़ाई के साथ संगीत में भी रुचि थी, लेकिन जब वो तेरह साल की हुई तभी उनकी लाइफ ने करवट बदली, जो उनके जीवन का अहम मोड़ बन गया। संध्या की फिल्म के एक निर्माता की नज़र जयललिता पर पड़ी और उन्होंने उन्हें हीरोइन बनने का ऑफर दिया, जिसे उनकी मां ने स्वीकार कर लिया। जयललिता ने ना चाहते हुए भी फिल्मों के लिए हाँ बोल दिया और वो हीरोइन बन गईं। मात्र पंद्रह साल की उम्र में जयललिता ने एपिसल नाम की एक अंग्रेजी फिल्म में काम किया। पंद्रह साल की उम्र में बनी अभिनेत्री उनके खूबसूरत अदायगी और मदमस्त काया की खबर दूसरे राज्यों में पहुंची और जयललिता देखते ही देखते तमिल के अलावा तेलुगु, कन्नड़ और हिंदी फिल्मों की पॉपुलर हस्ती बन गईं। लेकिन तभी उनकी मुलाकात सुपरस्टार एमजी रामचंद्र से हुई, जिनकी नज़दीकियों की वजह से जयललिता का जितना नाम हुआ, उससे कहीं ज़्यादा उन्हें बदनामी भी झेलनी पड़ी। एमजीआर के साथ रिश्तों को लेकर झेली जलालत। कहा जाता है कि एमजी रामचंद्रन और जयललिता एक दूसरे से प्रेम करते थे, लेकिन एमजी रामचंद्रन विवाहित थे और दो बच्चों के पिता थे, जिसकी वजह से उनकी और जयललिता की शादी नहीं हो सकती थी, इसलिए दोनों के रिश्तों का नाम नहीं मिला। एमजी रामचंद्रन मेरे सिर्फ मेंटर हैं। हालांकि सार्वजनिक रूप से जयललिता ने हमेशा कहा कि एमजी रामचंद्रन उनके मेंटर हैं और इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। वो जब 16 साल की थीं तब उनसे मिली थीं और उस समय एमजी रामचंद्रन की उम्र 42 साल थी। ऐसे में हमारे बीच में अफेयर जैसी बातें कहाँ आ सकती हैं। हालांकि तत्कालीन समय में मीडिया ने जयललिता के लिए एमजी रामचंद्रन की मिस्ट्री जैसे शब्द का प्रयोग किया था। एमजी रामचंद्रन को हमेशा बताया मेंटर।
लेकिन रामचंद्रन की मौत के वक्त जिस तरह से एमजीआर की पत्नी जानकी रामचंद्रन ने जयललिता के साथ व्यवहार किया था और उन्हें उनके पार्थिव शरीर से दूर रखा था, उससे साफ हो गया था कि वाकई में जयललिता और रामचंद्रन के रिश्ते में वो नज़दीकियां थीं जिन्हें उनकी पत्नी स्वीकार नहीं कर सकती थी। अपने अपमान के बाद भी जयललिता ने एमजीआर के पार्थिव शरीर के दर्शन किए थे और ऐसा रूप धारण किया था जैसे कि किसी विधवा का होता है। फिल्म चिन्नाडा गोम्बे कन्नड़ भाषा में उनकी पहली फिल्म चिन्नाडा गोम्बे है, जो 1964 में प्रदर्शित हुई। जयललिता तमिल की पहली ऐसी अभिनेत्री थीं जिन्होंने स्कर्ट पहनकर भूमिका निभाई थी। हिंदी फिल्म इज्जत जयललिता ने हिंदी फिल्मों में भी काम किया। जयललिता की सबसे चर्चित हिंदी फिल्म इज्जत थी, जिसमें उनके हीरो बॉलीवुड के ही मेन धर्मेंद्र थे। एमजी रामचंद्रन के साथ फिल्में भी और राजनीति में भी जयललिता ने जहां अपने फिल्मी करियर में सबसे ज़्यादा फिल्में एमजी रामचंद्रन के साथ की, वहीं दूसरी ओर उन्होंने अपना राजनीतिक करियर भी एमजी रामचंद्रन के साथ शुरू किया और साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने राजनीति में कदम रखा। राज्यसभा जयललिता उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी के दौरान तमिलनाडु से राज्यसभा के लिए राज्य का प्रतिनिधित्व किया। रामचंद्रन के निधन के बाद उन्नीस सौ सतासी में रामचंद्रन का निधन के बाद उन्होंने खुद को रामचंद्रन की विरासत का उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। हालांकि इस बात का काफ़ी विरोध हुआ था, लेकिन राज्य और राजनीति के चलते पार्टी के लोगों को उनकी बात माननी पड़ी। सबसे कम उम्र की मुख्यमंत्री जयललिता 24 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 12 मई उन्नीस सौ छियानवे तक की पहली निर्वाचित मुख्यमंत्री और राज्य की सबसे कम उम्र की मुख्यमंत्री बनी और वो जयललिता से लोगों के लिए अम्मा बन गईं।
यहाँ से उनका अम्मा का सफ़र शुरू हुआ। तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी अप्रैल 2011 में जब 11 दलों के गठबंधन ने चौदहवीं राज्य विधानसभा में बहुमत हासिल किया तो वे तीसरी बार मुख्यमंत्री बनी। जयललिता की यह जीत उनके धुर विरोधी एम करुणानिधि के मुंह पर तमाचा था। कलई ममानी अवार्ड वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में तमिलनाडु सरकार द्वारा जयललिता को कलई ममानी अवार्ड दिया गया। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में मद्रास यूनिवर्सिटी द्वारा जयललिता को डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की गई। कुकिंग, लिखने, तैराकी एवं घुड़सवारी का शौक। राजनीति और फिल्मों में अभिनय करने के अलावा जयललिता को कुकिंग, लिखने, तैराकी, घुड़सवारी का भी शौक रहा। जयललिता द्वारा अंग्रेजी और तमिल भाषा में लिखे गए कई लेख और उपन्यास अब भी प्रकाशित हो चुके हैं। और दोस्तों, आप ये दुआ करें कि जयललिता जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, क्योंकि अभी वह कोमा में हैं और सारा देश उनके लिए दुआएं कर रहा है। इतनी महान हस्तियों के लिए हम भी उनके लिए दुआएं करें। तो दोस्तों, यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो या आपको इससे कुछ जानकारी मिली हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और इसी तरह की बढ़िया और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।